Hello friends, Himachal study में आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम करने वाले सिंधु घाटी सभ्यता का सेकंड पार्ट, जो हमने प्राचीन भारत के अंतर्गत एमसीक्यू की जो हमने सीरीज शुरू करी है, उसके अंतर्गत हम सिंधु घाटी सभ्यता का सेकंड पार्ट करने वाले हैं। और इसके बाद जो हम करेंगे वो वैदिक सभ्यता करेंगे और उसके बाद धीरे धीरे हम प्राचीन भारत के सारे टॉपिक कवर कर लेंगे। और जो मैं आपको बता दूं कि जो ये जो शुरू के जो ये टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता, ये थोड़े टफ है। इसके बाद जो भी टॉपिक आएंगे वो कहानी की तरह धीरे धीरे आसान बनते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज इसका जो हम आज हम इसका जो है कि आप इसे एक टेस्ट सीरीज़ की तरह लगा सकते हो। तो आज हम इसे करते हैं। तो हड़प्पा के खंडर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? तो ये जो पाए जाते हैं रावी नदी के तट पर पाए जाते हैं, क्योंकि जैसा कि आपको पता ही है कि जो रावी नदी है वो हमारे हिमाचल से निकल के पंजाब होते हुए जो अपना जो पाकिस्तान में जाती है और जो अपना जल है वो सतलुज नदी के माध्यम से सिंधु नदी में गिराती है, ठीक है। तो इसी जो और आपको पता है कि जो हड़प्पा की जो हड़प्पा स्थान की जो वर्तमान स्थिति है वो पाकिस्तान में ही है, ठीक है। पाकिस्तान का जो मोंटगोमरी ज़िला है वहीं इसकी जो स्थिति है वर्तमान, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? तो आपको पता है कि जो मोहनजोदड़ो है, जो इसकी जो वर्तमान स्थिति है वो भी आपको पता है कि पाकिस्तान में ही है, जो पाकिस्तान का सिंध प्रांत का जो लरकाना ज़िला है वहाँ। तो ठीक है, तो आपको पता है कि जो सिंधु नदी है वो हमारे भारत से पाकिस्तान में ही जाती है, तो उसी नदी के तट पर इसके जो खंडर पाए जाते हैं, ठीक है। आप थंबनेल भी देख सकते हैं, उस पर जो खंडर दिखाई दे रहे हैं वो मोहनजोदड़ो के ही हैं और वो इसी नदी के तट पर पाया जाता है। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कम से कम चार से पाँच बार रिपीट हुआ है इस टॉपिक में, ठीक है, मतलब एग्जाम में इस टॉपिक से। तो क्वेश्चन नंबर फोर, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो मोहनजोदड़ो में जो सबसे बड़ा भवन मिला उसका नाम था धान्यागार, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फाइव, देवी माता की पूजा संबंधित थी। तो जो जो देवी माता की पूजा की जो संबंधित वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित थी, क्योंकि ये जो थी वे देवी माता की पूजा देवी माता की पूजा करते थे, ठीक है। और क्वेश्चन सातवां, सॉरी आप इस नंबरिंग पे ध्यान मत दें, क्योंकि ये जो मैंने वही क्वेश्चन उठाए हैं कि जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी जो नहीं थे वो मैंने छोड़ दिए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन एट है कि सिंधु घाटी सभ्यता के पतन नगर बंदरगाह कौन सा था? तो मैं आपको बता दूं कि जो लोथल है ये सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख बंदरगाह था, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और question number nine ten, Lothal नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यताओं में से किसका जहाजी मालघाट था? तो आपको पता है कि जो सिंधु घाटी का था, मैंने अभी ऊपर जो इस ऊपर क्वेश्चन था उसी से संबंधित ये क्वेश्चन है। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो ग्रेट ग्रैनरी ये सबसे बड़ी इमारत है, ठीक है, जो हमने अभी पढ़ा कि धान्यागार।
मोहनजोदड़ो का उत्खनन का कार्य कब शुरू किया किया गया? तो नाइनटी नाइनटीन ट्वेंटी टू में किया गया था। और ये जो किया गया था राखलदास बनर्जी ने इसकी खोज की थी, जो इसका उत्खनन का कार्य शुरू किया गया था। और आपको पता है कि उन्नीस उन्नीस सौ इक्कीस में जो किया गया था वो किया गया था हड़प्पा का, और उन्नीस सौ बाईस में जो किया गया था मोहनजोदड़ो का। ठीक है, तो इसका जो डी आंसर है वो सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पहली बार कपास उपजाने का श्रेय किस सभ्यता को जाता है? तो आपको पता है कि कपास जो है वो प्राचीन काल से ही उगाई जा रही है, तो इसका श्रेय जो सिंधु घाटी सभ्यता को जाता है। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता में तराजू कहाँ से मिला है? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसमें जो तराजू मिला है ये भी लोथल से मिला है, जो कि एक प्रमुख बंदरगाह था सिंधु घाटी सभ्यता का। ठीक है, और सिंधु घाटी सभ्यता को आपको पता ही है कि इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, और इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले जो खोज हुई थी वो हड़प्पा की ही खोज हुई थी, हड़प्पा नामक स्थान की। ठीक है, इस वजह से इसे हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं। और सिंधु घाटी सभ्यता इसलिए बोलते हैं क्योंकि सिंधु नदी के साथ विकसित हुई थी। सिंधु घाटी सभ्यता सभ्यता के लोगों का मुख्य भोजन क्या था? तो ये क्वेश्चन कल भी मैंने करवाया था, कल वाले वीडियो में, तो इनका मुख्य गेहूँ और जौ था। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का कुल क्षेत्रफल कितना था? तो ये क्वेश्चन ऐसे है कि जो हमें याद रखने पड़ते हैं, इनमें कोई कोई ट्रिक काम नहीं करती है कि कोई लॉजिक काम नहीं करता है। तो जो इसका जो क्षेत्रफल था वो तेरह लाख पर किलोमीटर था। ठीक है, और सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता का तो जो जो स्थल है ये हमारे राजस्थान में स्थित है। और जो कालीबंगा का जो अर्थ होता है वो होता है कि काली चूड़ियाँ। ठीक है, और आपको पता है कि हमारे यहाँ लोकल लैंग्वेज में चूड़ियों को बंगा ही कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सिंधु घाटी सभ्यता में कितने नगर थे? जो सिंधु घाटी सभ्यता में जो नगरों की संख्या थी वो छः थी। लेकिन ये होता है कि करंट अफेयर के अनुसार कि मतलब जिस तरह अब उत्खनन का कार्य है, मतलब जो विभाग है वो करते करते ही रहते हैं, तो फिर नए नए नगर मिल जाते हैं। तो लेकिन जो इसका जो आंसर है वो फ़िलहाल छः ही है, क्योंकि इतनी जल्दी अपडेट नहीं होते हैं, जो एग्जामिनर होते हैं वो पुराने ही डाल देते हैं। और क्वेश्चन नंबर, सिंधु घाटी में कितनी राजधानियाँ थी? तो सिंधु घाटी में जो थी वो दो रा, दो राजधानियाँ थी। ठीक है, जो पिगट एक वैज्ञानिक थे उन्होंने बताया था कि जो सिंधु घाटी की दो राजधानियाँ थी, और हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। ठीक है, इन दोनों नगरों को पिगट ने जुड़वा राजधानी बताया था सिंधु घाटी सभ्यता की। ठीक है, तो याद रखना कि दो थी। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो ये क्वेश्चन कल भी करवाया था। तो जो ये सभ्यता है ये कांस्य युग की थी। ठीक है, हड़प्पाकालीन मोहरें अधिकांशतः बनी होती है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो इसे याद रखना कि जो मोहरें होती हैं कि जो उस टाइम थी वो शेल खड़ी में, शेल खड़ी से बनी हुई थी सबसे ज़्यादा। और जो ये शेल खड़ी है ये बेसिकली एक अधातु है और जिसे आजकल S T A, S T A tight कहा जाता है, ठीक है, उसी को शेल खड़ी बोलते हैं। तो इसकी बनी हुई थी हड़प्पा काल में जो भी मोहरें थी, सारी नहीं थी लेकिन अधिकांश मोहरें शेल खड़ी की ही थी, ठीक है। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? तो आपको पता ही है कि शतरंज बहुत पुराना खेल है, तो शतरंज में ही रुचि रखते थे, ठीक है। उसके बाद पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहाँ हुई है? ठीक है, तो माप तोल से परिचित थे, तो यह खोज आपको मैं बता दूँगा, बता दूँ कि ये जो हुई है ये लोथल में हुई है। वो इसलिए पता लगा है कि माप तोल से ये परिचित थे क्योंकि लोथल में जो है वो एक, आप जानते होंगे कि तराजू, तराजू तो पता ही हो किसे बोलते हैं, ठीक है। तो तराजू है ना जो, उसकी खोज जो हुई थी वो लोथल से हुई थी। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि आप वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि जो माप और तोल से कि जो सिंधु घाटी के एक सभ्यता के लोग थे ये परिचित थे, ठीक है। और किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए? तो मैंने आपको कल जैसे बताया था कि जो घोड़ा है, ठीक है, जो घोड़े के अवशेष है वो सुतकोदा से प्राप्त हुए हैं। तो घोड़ा तो मतलब इस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और गाय, गाय को पता है कि गाय को तो मतलब प्राचीन काल से ही पूजी जा रही है, तो गाय भी थी, गाय और हाथी भी था। जो, जो इसका जो सही आंसर है, राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, ये शेर से परिचित नहीं थे। और इसकी जो वजह है कि शेर नहीं थे वो ज्योग्राफी में बताऊंगा मैं क्यों, क्यों, क्यों नहीं थे। थर्टी फाइव, तो हड़प्पा संस्कृति इस समय किस देश पर काबिज नहीं थी? जो हड़प्पा संस्कृति है वो जो थी वो मतलब जब अपने समय में थी वो, तो वो ईरान पे नहीं थी, क्योंकि ये भारत में भी थी और भारत और पाकिस्तान तो एक ही था उस उस, उस समय जो था। और फिर अफ़गानिस्तान, और अफ़गानिस्तान के पश्चिम में जो आप देखोगे पश्चिम दक्षिण पश्चिम में जो फैला है वो ईरान है, ठीक है। तो ईरान में नहीं फैली हुई थी उस टाइम में हड़प्पा संस्कृति, ठीक है। और आपको पता ही है कि जो ईरान है इसकी जो राजधानी तराइन तराहन करके है कुछ, ठीक है। तो आप कैपिटल भी याद रख रखा करो जो आसपास के देश हैं, मतलब एशिया के देश हैं जो। मोहनजोदड़ो से जोदड़ो से मिली सड़कों की चौड़ाई क्या थी? तो इसकी जो चौड़ाई थी वो टेन पॉइंट फाइव मीटर थी, ठीक है। जिसका राइट आंसर है वो ऑप्शन बी। राखीगढ़ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जो राखीगढ़ है वो भारत के हरियाणा राज्य में स्थित है। और जो राखीगढ़ है ये सबसे बड़ा पहले जो मतलब हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता में जो माना जाता था वो मोहनजोदड़ो को सबसे बड़ा मतलब नगर माना माना जाता था कि जैसे पहले प्रश्न आता था कि सिंधु घाटी सभ्यता में मिला सबसे बड़ा नगर कौन सा है तो वो मोहनजोदड़ो था। लेकिन जो भी मतलब करंट अफेयर के अनुसार हाल ही में जो राखीगढ़ है ये सबसे बड़ा नगर माना गया है। लेकिन अगर ऑप्शन में नहीं होगा राखीगढ़ तो मोहनजोदड़ो को ही आपने लगाना है, ठीक है। बाकी जो राखीगढ़ी भारत के किस राज्य में स्थित है तो ये हरियाणा में है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? तो देखो ये क्वेश्चन मैं अभी बता रहा था तो मोहनजोदड़ो ही आएगा। अदरवाइज़ अगर ऑप्शन में राखीगढ़ आ गया और मोहनजोदड़ो नहीं है तो आपने राखीगढ़ लगाना है, और अगर दोनों है तो आपने प्रायोरिटी जो देनी है वो राखीगढ़ को ही देनी है, क्योंकि आप उसे लेके फिर बाद में अपील भी कर सकते हो। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे छोटा स्थल कौन सा है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे छोटा स्थल है, क्योंकि अगर बड़ा मिला तो सबसे छोटा भी कोई ना कोई मिला होगा, तो अलाहीदीनो इसे ही माना जाता है सबसे छोटा स्थल, ठीक है। उसके बाद है हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता में पवित्र पशु कौन सा था? तो कुबड़ वाला बैल तथा श्रृंगयुक्त पशु, जो मैंने आपको बताया कुबड़ वाला सांड, ठीक है। जो हमारे यहाँ भी जो मतलब जो बैल होता है उस पर अगर कुबड़ हो तो उसे मतलब सांड की संज्ञा भी दी जाती है। और जो श्रृंगयुक्त पशु था पशु था सॉरी, तो इसे भी इन दोनों को मतलब पवित्र माना जाता था सिंधु घाटी सभ्यता काल में, सिंधु घाटी सभ्यता में। सिंधु घाटी सभ्यता का किस स्थान से मिले अवशेषों से यह ज्ञात होता है कि वहाँ के खेतों को हल से जोतने की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी थी। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट से भी मोस्ट। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कालीबंगा। और मैंने आपको बताया कि जो कालीबंगा है वो राजस्थान में, मतलब इसकी जो वर्तमान स्थिति है वो राज्य राजस्थान में है कालीबंगा जगह की, ठीक है। उसके बाद है मांडा नगर किस नदी पर स्थित है? तो आपको जैसे मैंने कल बताया था कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो उत्तर में जम्मू कश्मीर तक फैली थी और जम्मू कश्मीर के मांडा नामक स्थान तक, ठीक है। तो ये चिनाब की चिना चिनाब नदी पर स्थित था जो ये मांडा नगर है। और आपको पता ही है कि जो चिनाब है हमारे हिमाचल से निकल के जम्मू कश्मीर में ही जाती है, तो इसी नदी के किनारे ये मांडा नगर था और यहाँ तक ये हड़प्पा सभ्यता फैली हुई थी। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई सर एक मिनट, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई की खुदाई सर्वप्रथम किस की अगुवाई में की गई? तो सर जॉन मार्शल की अगुवाई में ये जो थी इन दोनों स्थानों की जो खुदाई की गई थी। और मैं आपको बता दूं कि ये सर जॉन मार्शल कौन थे, ये एएसआई के मतलब आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर थे। तो इन्हीं के कहने पे जो था कि वो हड़प्पा की खोज जो वो की थी वो की थी दयाराम साहनी ने, और मोहनजोदड़ो की जो खोज की थी वो राखालदास बनर्जी ने, ठीक है। और आपको पता ही है कि जो हड़प्पा की जो खोज हुई थी वो नाइनटीन ट्वेंटी वन में हुई थी, ठीक है। और जो इसकी हुई थी मोहनजोदड़ो की वो नाइनटीन ट्वेंटी टू में हुई थी, ठीक है। तो याद रखना है।
तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हड़प्पा हड़प्पा वासियों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग करना प्रारंभ किया था? तो आपको मैंने कल भी बताया था कि इन्होंने तांबा और कांसा ये दोनों ऑप्शन आ गया, लेकिन जो प्रायोरिटी देनी है वो तांबा को ही देनी है, क्योंकि उस समय तांबे की खोज हो चुकी थी। तो इसका ये है वो राइट आंसर है। कालीबंगा का अर्थ है, तो मैंने आपको शुरू में बताया कि जो कालीबंगा का अर्थ है वो है काले रंग की चूड़ियाँ, ठीक है। और ये कालीबंगा की जो वर्तमान स्थिति है वो राजस्थान में है। हड़प्पा सभ्यता के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता है? तो ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो ये भी मैंने किसी एग्ज़ाम में देखा था कि आया हुआ था। तो ये जो है मोहनजोदड़ो को इसकी संज्ञा दी जाती है हड़प्पा सभ्यता के नगर की। बाकी अगर जो भी इस मतलब इस टॉपिक में जो जितना भी रह गया है, मतलब जितने क्वेश्चन रह गए हैं, उसे हम जब डिटेल में थोड़ी करेंगे तो मैं आपको सिखा दूंगा या बता दूंगा कि जो भी मुझे इस बारे में मालूम है। और दूसरा कि जो मैं हम एच उसकी H P S S C की जो हमने सीरीज़ तो चलाई रखी है कि उसमें भी जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो क्वेश्चन रिपीट हो रहे होंगे या फिर जो आ रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता से, वो इस उसमें कवर हो जाएंगे। तो आप इन दोनों वीडियो को ज़रूर देख लें, हो सकता है कि आपके लिए हेल्पफुल हो। और हाँ, अगर देखने से पहले आप कोई भी आप बुक फॉलो करते हो, लूसेंट तरुण गोयल की कोई भी बुक अगर जैसे आप फॉलो करते हो भारत दर्पण, तो आप उस टॉपिक को पढ़ के फिर इस टेस्ट को लगाना एक टेस्ट सीरीज़ की तरह, तो आपको देखने में अच्छा लगेगा और कुछ क्वेश्चन आप सोल्व भी कर पाओगे। तो इस तरह से बाकी अगर आप पढ़ते हो तो आप इस क्वेश्चनों को इन जो वीडियो है से आप टेस्ट सीरीज़ की तरह लगा सकते हो, क्योंकि आपको खुद को पता ही है कि जो टेस्ट सीरीज़ है वो कितनी महंगी प्रोवाइड करवाते हैं यूट्यूब पे या कहीं भी, ठीक है। तो मैं ज़्यादा ना बोलते हुए इतना ही बोलूँगा कि और मैं कल जो है जो मैं कल आगे एक और सीरीज़ शुरू करने वाला हूँ, मैं आपको कल बता दूँगा, ठीक है। बाकी धन्यवाद।